हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। 11th क्लास के physics में आज एक छोटा सा टॉपिक है जो कि काफी महत्वपूर्ण है। दोनों का फार्मूला समान, दोनों का विमीय सूत्र समान, दोनों का मात्रक समान, लेकिन भैया इनमें दोनों में डिफरेंस भी पाया जाता है। दाब और प्रतिबल में अंतर। देखो, जो दाब होता है वो भी एरिया पे लगने वाला फोर्स है, प्रतिबल है ये भी एरिया पे लगने वाला फोर्स है, और दोनों यूनिट एरिया मतलब एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला ही बल है दाब। और यदि हम प्रतिबल की बात करें, ये भी एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला ही बल है। मतलब परिभाषा थोड़ा बहुत अदला बदली होगा, बाकी सब कुछ सेम है, लेकिन फिर भी डिफरेंस है। वो चीज यहां पर पढ़ने वाले बच्चों। तो दाब क्या है? एकांक क्षेत्रफल कार्य करने वाले बल को ही दाब कहते हैं, और प्रतिबल भी एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला ही बल है। किंतु जैसे किसी पृष्ठ पर यदि दाब लग रहा है तो संपूर्ण पृष्ठ पर जो बल है वो समान होगा, लेकिन प्रतिबल है ये संपूर्ण पृष्ठ पर समान हो यह आवश्यक नहीं है। मतलब पृष्ठ के भिन्न भिन्न स्थानों पर, विभिन्न भिन्न पृष्ठों पर भिन्न भिन्न इसका मान हो सकता है। समझ रहे हैं ना? तो किसी भी पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल पर जो बल लगाएं और उसका पूरे पृष्ठ पर मान यदि समान है तो वो दाब कहलाएगा। और किसी पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल हम बल लगा रहे हैं, लेकिन यदि पृष्ठ के भिन्न भिन्न भाग पर इसका मान भिन्न भिन्न हो गया तो वो प्रतिबल है। कहा गया ना कि संपूर्ण पृष्ठ पर इसका मान समान हो यह आवश्यक नहीं है, ये प्रतिबल की बात है। इसी प्रकार बच्चों, जैसे बल हम बात कर रहे हैं, बल जो होता है इस पर हम एकांक क्षेत्रफल पर, अ, बल लगा रहे हैं वो दाब है। एकांक क्षेत्रफल पर जो बल लगा रहे हैं वो दाब है। वो जो बल है वो क्षेत्रफल यानी पृष्ठ के लंबवत कार्य करता है, लेकिन प्रतिबल में यह आवश्यक नहीं। लंबवत मतलब सीधा 90 डिग्री, जैसे मान लीजिए पृष्ठ है ये 90 डिग्री कब बनेंगे, देखो जरा आपको 90 डिग्री दिख रहा है, ये लंबवत कहलाता है बच्चों। तो जब दाब की बात करते हैं तो दाब में जो एकांक क्षेत्रफल पर जब हम बल लगा रहे होते हैं, ये बिल्कुल पृष्ठ के क्या होना चाहिए, लंबवत होना चाहिए, लेकिन प्रतिबल में यह आवश्यक नहीं है। अच्छा, जब बल लगाओगे भाई तो कुछ ना कुछ तो परिवर्तन होगा कि नहीं होगा? तो दाब में क्या होता है, जैसे मान लीजिए दाब में भी एक एरिया पर लगने वाला फोर्स है, मतलब एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल है। दाब में भी हम बल लगा रहे हैं, प्रतिबल में भी हम बल लगा रहे हैं। लेकिन बच्चों यहां पर समझने और सोचने की बात यह है कि जब हम दाब लगाते हैं, अर्थात किसी एकांक क्षेत्रफल पर बल लगाते हैं, तो उसके आयतन में परिवर्तन होता है, आकृति में नहीं। जैसे हमारा ये पृष्ठ है, इसमें बल लगाएंगे तो इसका आयतन बदल सकता है इधर उधर, बाकी इसका आकार नहीं है, जैसा का वैसा ही है। ये हमारा स्केच है, इस पर बल लगा रहे हैं, हो सकता है आयतन अंदर का बदल जाए, लेकिन इसके आकार में कोई परिवर्तन नहीं होता। लेकिन प्रतिबल में आकार के साथ साथ आकृति भी बदल जाता है।
दोनों में डिफरेंस देख रहे हैं ना भाई, डिफरेंस तैयार करना है। अब जैसे मान लीजिए बल दो प्रकार से हो सकता है ना, जैसे मान लीजिए पृष्ठ से अंदर की ओर हम कार्य कर रहे हैं, भाई बल लगाएँगे पृष्ठ पर तो दाब कहलाएगा, और दाब यदि पदार्थ के अंदर की ओर कार्य करे तो वो धनात्मक कहला जाता है, और यदि बाहर की ओर कार्य करे तो ऋणात्मक कहलाता है। लेकिन प्रतिबल ऐसा नहीं होता, प्रतिबल हमेशा धनात्मक ही रहता है, इसमें धनात्मक ऋणात्मक की लोचा नहीं है। दाब में धनात्मक ऋणात्मक की लोचा है, क्योंकि दाब बच्चों जैसे हमारे पास कोई पदार्थ है तो उसके यदि बाहर की ओर कार्य करे तो वो हमेशा धनात्मक, यदि अंदर की ओर कार्य करे तो ऋणात्मक। लेकिन प्रतिबल की बात करें, प्रतिबल हमेशा क्या होता है, धनात्मक होता है। इसमें बच्चों ऋणात्मक की कोई लोचा नहीं, सिर्फ हमेशा हमेशा धनात्मक होता है। दाब के कारण आरोपित जो बल होता है मैंने बताया लंबवत होता है, और प्रतिबल में आवश्यक नहीं है कि लंबवत हो, ठीक है। तो आपने चार डिफरेंस चार मिनट में तैयार कर लिया। पहला, एकांक क्षेत्रफल पर कार्य करने वाला जो बल है वो दाब है, इसका संपूर्ण पृष्ठ पर मान समान होता है, लेकिन प्रतिबल भी एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला ही बल है, किंतु इसका मान भिन्न भिन्न पृष्ठ पर भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। दाब एक प्रकार का प्रतिबल ही है जो पदार्थ केवल आयतन में परिवर्तन करता है, आकृति नहीं बदलता, लेकिन प्रतिबल में आकार आयतन दोनों बदल जाता है, आकार यानी आकृति बदल जाता है। यदि दाब पदार्थ के अंदर की ओर कार्य करेगा धनात्मक होगा, और यदि बाहर की ओर कार्य करेगा तो ऋणात्मक होगा, लेकिन प्रतिबल हमेशा धनात्मक होता है। दाब में जो बल होता है पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर लंबवत ही होगा, लेकिन जब हम प्रतिबल की बात करते हैं तो इसमें आवश्यक नहीं है कि जो बल है बिल्कुल लंबवत ही होना चाहिए। इस प्रकार से चार डिफरेंस 11th class के पर्पज से बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग तैयार कर लें। आप किसी भी बोर्ड एग्जाम से हैं भैया, एमपी, सीजी, बिहार कहीं से भी है, आप लोगों को तैयार कर लेना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।